Hello students, welcome back to my YouTube channel. Students, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम development of education system in India, जो आपका बीएड का प्रीवियस ईयर का Question Paper है, उसके क्वेश्चन आंसर्स कर रहे थे, एमसीक्यूज के आंसर्स डिस्कस कर रहे थे। ओके, तो क्वेश्चन नंबर वन से लेके थर्टी तक मैं अपनी प्रीवियस वीडियो में आपको ऑलरेडी आंसर्स बता चुकी हूँ और अब हम करेंगे अपने आगे के क्वेश्चंस को। So students, question number thirty one की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन के अंदर आपसे पूछा गया है कि मुक्त एवं दूरस्थ अधिनियम अधिगम के बीएड कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य क्या है। यानी कि जो आपका बीएड होता है, जो आप बीएड करते हैं, उसका जो मेन मोटिव है वो क्या होता है। तो स्टूडेंट्स, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि अप्रशिक्षित शिक्षकों को प्रशिक्षण देना। वो शिक्षक जिनके पास ट्रेनिंग नहीं है उन्हें ट्रेनिंग देना पढ़ाने की। ओके, अब हम क-, अ, अपना क्वेश्चन नंबर थर्टी टू करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में आपसे पूछा गया है, भारत में सरकारी सेवाओं में नियुक्ति हेतु किस वर्ष अंग्रेजी को अनिवार्य विषय बनाया गया था? किस वर्ष अंग्रेजी को एक अनिवार्य विषय बनाया गया? तो स्टूडेंट, इसका जो आंसर है वो है आपका एटीन थर्टी फाइव। यहाँ पे एक भी ऑप्शन नहीं है, तो ये जो सारे ऑप्शंस आपको दिए गए हैं ये गलत हैं और आपका राइट आंसर होगा eighteen thirty five. Okay, question number thirty three. Question number thirty three आपका साइमन कमीशन से पूछा गया है। क्वेश्चन में पूछा गया है कि साइमन कमीशन ने शिक्षा के क्षेत्र में हुए विकास की समीक्षा के लिए किस समिति की स्थापना की। तो यहाँ पे जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वो वर्ड है यहाँ पे आपका शिक्षा। शिक्षा के लिए कौन सी समिति बनाई? उसने बनाई थी हार्टोंग समिति। हार्टोंग समिति, ठीक है। साइमन कमीशन जब भारत आया तो उसने शिक्षा के लिए हार्टोंग समिति बनाई थी। अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन में। अगला जो क्वेश्चन है वो पूछ रहा है कि जो मुक्त शिक्षण संस्थान है औपचारिक शिक्षा संस्थानों से कैसे भिन्न होते हैं। पहली चीज जो आपका पहला ऑप्शन है उसमें क्या कह रहा है वो, पूर्व में बाद वाले की अपेक्षा अधिक विषयों को प्रस्तावित किया जाता है। क्या मुक्त शिक्षण संस्थान में ज़्यादा विषय होते हैं इसलिए बच्चे वहाँ पे पढ़ते हैं, या फिर पूर्व में पाठ्यक्रमों के चुनाव में अधिक लचीलापन होता है, या फिर मुक्त शिक्षण सु-, अ, जो संस्थान है वहाँ पे लचीलापन ज़्यादा है, या फिर बाद वाला अधिक लचीला मूल्यांकन लागू करता है, या फिर मुक्त शिक्षण संस्थानों द्वारा शिक्षण प्रक्रिया को सीखने की तुलना में अधिक महत्व दिया जाता है। इसमें से क्या है कि वो उनसे अलग हैं। तो इसका जो आंसर है वो ये है कि जो आपका मुक्त शिक्षण संस्थान है ना, उसमें काफ़ी ज़्यादा लचीलापन होता है पाठ्यक्रम के चुनाव में। आप कोई भी कोर्सेज ले सकते, जैसे अगर आप इग्नू से करते हो, ठीक है, ओपन लर्निंग इंस्टीट्यूशन है वो, वहाँ पे ना कई सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं, उसमें काफ़ी ज़्यादा लचीलापन है। वहीं अगर आप दिल्ली यूनिवर्सिटी के से करोगे तो इतना लचीलापन आपको नहीं मिलेगा। ओके, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Question number thirty five. Question number thirty five में पूछा जा रहा है, विश्व भारती की स्थापना का श्रेय किसे दिया जाता है? विश्व भारती की स्थापना का श्रेय दिया जाता है रविंद्रनाथ टैगोर जी को।
ठीक है, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन में। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा है पब्बाजा संस्कार। पब्बाजा संस्कार क्या होता है स्टूडेंट्स? जो आपका पब्बाजा संस्कार है ये आता है आपका बौद्ध धर्म से। ठीक है, जो बौद्ध शिक्षा प्रणाली थी उसके अंदर पब्बाजा संस्कार किया जाता है। तो पब्बाजा संस्कार के बाद जो बालक है, जो बच्चा है, उसे क्या कहा जाता है? तो स्टूडेंट्स यहाँ पे एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बता दूं कि पब्बाजा संस्कार के बाद जो बच्चा है उसे इन ऑप्शंस में से तो हम भिक्षुक कहते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर है। पर एक और भी नाम है उसका, उसका नाम है नव शिष्य। पब्बाजा संस्कार के बाद बच्चे को नव शिष्य भी कहा जाता है, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं novice, N O V I C E, novice. ठीक है, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन पे। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन में आपसे क्या पूछा गया है कि भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है, यानी कि Magna Carta of Indian education. इसमें जो आपका राइट आंसर है वो है वुड डिस्पैच। वुड डिस्पैच को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, मदरसा शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है? तो मदरसा शब्द की जो उत्पत्ति है वो हुई है दरस शब्द से। ओके, अब हम चलेंगे अपने अगले क्वेश्चन पे। Question number thirty nine. Question number thirty nine में आपसे पूछा है, बौद्ध शिक्षा प्रणाली में उच्च शिक्षा में प्रवेश से पूर्व संस्कार किया जाता था। अब देखो, अब यहाँ पे आपको बौद्ध शिक्षा प्रणाली को समझना पड़ेगा। एक बार मैं आपको एकदम इजी वे में बौद्ध शिक्षा प्रणाली समझा देती हूँ। बौद्ध शिक्षा प्रणाली में क्या है कि आपका बाईस साल का आपका एजुकेशन पीरियड होगा। ठीक है, बाईस साल के एजुकेशन पीरियड में आपके जो बारह साल होंगे, बारह साल होगा आपका पब्बजा, ठीक है, और आगे के दस साल होंगे आपके उपसंपदा। ठीक है, तो ये है आपका बौद्ध शिक्षा प्रणाली। तो अब यहाँ पे पूछा गया है कि जब आप उच्च शिक्षा प्रणाली में प्रवेश कर रहे हो तो उससे पहले आपका एक संस्कार किया जा रहा है, यानी कि जो आपने बारह साल बिता लिए, अब आप किस में जा रहे हो, अब आप उपसंपदा में जा रहे हो, तो अब क्या होगा आपका, अब होगा आपका पब्बाजा संस्कार। ठीक है, तो इसका आंसर क्या है आपका पब्बजा। देखो हमने पब्बजा से दो क्वेश्चन देख लिए हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कि ये टॉपिक थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने आपको थोड़ा सा डिटेल में भी बता दिया है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी पे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी में कह रहा है कि भारत में शिक्षा के सार्वभौमिकरण में मुख्य बाधा क्या है। भारत में जो शिक्षा है उसका सार्वभौमिकरण, सार्वभौमिकरण नहीं हो पा रहा, क्या कारण है? निर्धनता, सामाजिक पिछड़ापन या निरक्षरता। निरक्षरता मतलब जो लोग इलिटरेट है, पढ़े लिखे नहीं है। तो इसमें जो आपका राइट आंसर है वो होगा आपका उपरोक्त सभी, यानी कि ये सारे के सारे ऑप्शंस ही आपके ठीक है।
अब हम करेंगे question number forty one. Question number forty one में आपसे पूछा गया है एनसीईआरटी का मुख्य कार्य राज्य के शिक्षा विभागों के साथ विस्तार कार्य करना है जो कि डैश में सुधार के इर्द गिर्द केंद्रित है। किसमें सुधार के इर्द गिर्द केंद्रित है? इसमें आएगा आपका विद्यालय शिक्षा। एनसीईआरटी जो है वो विद्यालय शिक्षा के सुधार के इर्द गिर्द केंद्रित है। Question number forty two, question number forty two में पूछा है एडम रिपोर्ट की मुख्य संस्तुति क्या थी? एडम रिपोर्ट, एडम रिपोर्ट की जो मुख्य संस्तुति है वो है सार्वजनिक शिक्षा के प्रचार प्रसार के लिए सुझाव देना, यानी कि ऑप्शन नंबर डी, सार्वजनिक शिक्षा के पब्लिक एजुकेशन, लोगों को पढ़ाना है, एडम रिपोर्ट की मेन संस्तुति यही थी। ठीक है, राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 43 पे। क्वेश्चन नंबर 43 में आपसे पूछा है 1813 के आज्ञा पत्र के अनुसार जनसाधारण की शिक्षा हेतु कितनी धनराशि निर्धारित की गई थी? किसके अनुसार? 1813 के आज्ञा पत्र के अनुसार जनसाधारण के लिए कितनी धनराशि? यहाँ पे आपका राइट आंसर है 1 लाख, यानी कि जो 1 लाख है इतना अमाउंट उनको दिया जाना था चार्टर ऑफ 1813 के अकॉर्डिंग। अब हम करेंगे अपना question number 44। Question number 44 में आपसे पूछा है राष्ट्रीय शिक्षा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? स्टूडेंट्स, राष्ट्रीय शिक्षा आयोग के जो आपके अध्यक्ष हैं वो थे आपके डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी। तो option number D is the right answer. Now coming to the next question, बुनियादी शिक्षा को इस नाम से भी जानते हैं। स्टूडेंट्स, यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है वो है नई तालीम। बुनियादी शिक्षा को हम नई तालीम नाम से भी जानते हैं। और इसका एक और नाम है जो मैं आपको बताना चाहूँगी, वो है वार्धा शिक्षा योजना। वार्धा शिक्षा योजना भी हम कहते हैं बुनियादी शिक्षा को। तो अगर अगले पेपर में वार्धा शिक्षा लिखा होगा तो आप वो टिक लगा देना, अदरवाइज नई तालीम तो आपको पता ही है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 46 पे। क्वेश्चन नंबर 46 में आपसे पूछा है शिक्षा के समान अवसरों की अवधारणा का निम्न में से किसी एक से संबंध नहीं है। सबको बराबर की शिक्षा दी जाएगी, सबको समान शिक्षा मिलेगी। ये तो मोस्टली आपके गवर्नमेंट स्कूल्स में ही होता है, प्राइवेट स्कूल का तो कोई लेना देना नहीं है इससे, उन्हें क्या है, उनको तो पैसे चाहिए। तो आप इसमें क्या लगाओगे, पब्लिक विद्यालय। ठीक है, प्राइवेट स्कूल्स जो होते हैं वहाँ पे समान अवसरों की अवधारणा का संबंध कोई भी उससे रिलेशन उसका नहीं होता। नाउ अब हम करेंगे question number 47। Question number 47 में आपसे पूछा गया है कि जन शिक्षण निलयम किससे संबंधित है।
जन शिक्षण निलयम का मतलब होता है जनता को शिक्षा देना। जनता को शिक्षा देना संबंधित है आपका व्यावसायिक शिक्षा से, यानी कि option number A is the right answer. क्योंकि जनता को अगर हम शिक्षा दे रहे हैं तो उसको ए बी सी डी थोड़ी पढ़ाएंगे, हम उन्हें कुछ काम सिखाएंगे ताकि वो काम करें और आगे जाकर अच्छे पैसे कमा सकें। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 48 पे। क्वेश्चन नंबर 48 जो है वो है आपका मिलान करो। इसका जो आपका राइट ऑप्शन आंसर है मिलान करो का, वो है आपका option number C, option number C, ठीक है। जैसे कि अब मैं आपको इसके आंसर्स एक बार बता देती हूँ कब क्या आया है। देखो पहला जो है उसमें आपसे पूछा है कि वुड एबट समिति, वुड एबट समिति जो है वो कब आई थी, ठीक है। तो देखो बताओ कौन सा है इसका राइट आंसर, आपको ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं ना। वुड एबट समिति कब आई थी, question number C, okay, Wood Abbott समिति, इसका आंसर है 1, यानी कि 1937। अगला है आपका B, Sargent report. Sargent report का आंसर 4, यानी कि 1944। सैडलर आयोग, आंसर क्या है इसका 1917, थर्ड है इसका। और आपका फोर्थ क्या है, हंटर आयोग, जो कि आया था आपका 1882 में। तो आपका राइट जो ऑप्शन है वो कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी है राइट आंसर, ठीक है। इस पेपर का पीडीएफ आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगा, आप वहां से पीडीएफ का प्रिंट ले सकते हैं या फिर देख लेना, जैसे भी आपको कंफर्टेबल होगा सारे आंसर्स लर्न कर लेना। अब हम करेंगे question number 49। Question number 49 में आपसे पूछा है, आपको ना एक कथन दिया गया और आपको बताना है किसका कथन है, ठीक है। मैं बालक की शिक्षा का आरंभ लाभप्रद हस्तकला से करना चाहता हूँ और उसे आरंभ से ही शिक्षा के योग्य बनाना चाहता हूँ। इस प्रकार प्रत्येक विद्यालय आत्मनिर्भर हो सकता है। शर्त है कि इन स्कूलों के निर्माण का कार्य राज्य अपने हाथ में ले ले। तो स्टूडेंट्स, जब भी आप आत्मनिर्भर की बात करोगे ना, आप समझ जाना कि महात्मा गांधी की बात हो रही है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या है आपका, option number D, which is Mahatma Gandhi. अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 में आपसे क्या पूछा है, इसमें पूछा है नेहरू ग्राम भारती क्या है। स्टूडेंट्स, नेहरू ग्राम भारती आपकी एक यूनिवर्सिटी है प्रयागराज उत्तर प्रदेश में। इसको आप एक एक शैक्षणिक संस्कृति, इसके जो आपका राइट आंसर है वो है अ डीम्ड यूनिवर्सिटी, यानी कि एक मानित विश्वविद्यालय, ये है इसका राइट आंसर। जो आपकी नेहरू ग्राम भारती है वो एक डीम्ड यूनिवर्सिटी है, यानी कि एक मानित विश्वविद्यालय है। मानित विश्वविद्यालय का क्या मतलब होता है, जो मानित विश्वविद्यालय होते हैं ना, ये होते हैं आपके बहुत ज़्यादा ही इनको आज़ादी होती है कि ये कौन सा कोर्स पढ़ाएंगे, मतलब इंडिपेंडेंट होते हैं, थोड़े से आज़ाद होते हैं, कोर्स डिसाइड करना होता है इनको, अपने आप करते हैं। प्रयागराज उत्तर प्रदेश में 1962 में इसको स्थापित किया गया था नेहरू ग्राम भारती को। अब हम चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 51, क्वेश्चन नंबर 51 में आपसे पूछा गया है ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड। जो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड है उसका संबंध किससे है? क्या ब्लैक बोर्ड के उपयोग से? नहीं। इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी, न्यूनतम शिक्षा सुविधाओं से। इसके अंदर आपसे बात की जाती है कि जो आपके प्राइमरी स्कूल्स हैं वहाँ पे मिनिमम एजुकेशन फैसिलिटी स्कीम लाई जाएगी। ये एक तरह की स्कीम है जिसको आप ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड कहते हो। यहाँ पे स्कूल्स में मिनिमम जो भी चीज़ें हैं ना, जैसे chalk, black board, pencil, desk, minimum चीज़ें बच्चों को उपलब्ध करवाई जाएंगी। क्वेश्चन नंबर 52, भारत में शिक्षा के इतिहास में नामांकित महत्वपूर्ण प्रभावों को कालिक क्रम में व्यवसाहित कीजिए। यहाँ पे आपको कालिक क्रम में लगाना है, यानी कि क्या चीज़ पहले होगी, फिर क्या हुआ, फिर क्या हुआ। तो इसका जो आपका राइट आंसर है ना वो है आपका option number B. Option number B is the right answer, क्योंकि देखो पहले होती थी धर्म की शिक्षा, फिर आया आपकी राजनीति, फिर प्रजातंत्र, और लास्ट में डी आपका आ जाएगा आधुनिकीकरण। तो option number B is the right answer for the question number 52। Let's now come to the question number 53। Question number 53 में आपसे पूछा गया है कोठारी कमीशन द्वारा प्रस्तुत रिपोर्ट का क्या शीर्षक था। एज you know कि कोठारी कमीशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे कोठारी कमीशन जब आई तो वो तो कमीशन है ना, उसने कोई रिपोर्ट निकाली होगी। तो कोठारी कमीशन की जो रिपोर्ट है उसका नाम था शिक्षा और राष्ट्रीय प्रगति। ये रिपोर्ट आपकी आई थी 29 जून 1966 को, और उस टाइम पे एमसी चागला आपके एजुकेशन मिनिस्टर थे। ये इंपॉर्टेंट है सारी चीज़ें, मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा बता दी ताकि अगर और कोई क्वेश्चन इससे रिलेटेड आता है कि उस टाइम पे एजुकेशन मिनिस्टर कौन थे, तो वो थे आपके MC Chagla, C H G L A, Chagla. Okay, let's now come to the question number 54। किस आयोग ने पंचमुखी कार्यक्रम प्रस्तुत किया? तो आपका जो पंचमुखी कार्यक्रम है वो भी कोठारी आयोग ने ही प्रस्तुत किया था। कोठारी आयोग बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इंटरनेट से और भी इसके बारे में पढ़ सकते हैं, क्या पता कोई और क्वेश्चन आ जाए इससे रिलेटेड। ठीक है, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 55 पे। क्वेश्चन नंबर 55, भारतीय शिक्षा का आरंभ। बहुत ही easy question, one of the most easy question कि भारतीय शिक्षा का आरंभ किसे माना जाता है। इसका बहुत ही ईजी आंसर है, इसका आंसर है आपका question number 55, option number A is the right answer. Okay, वेदों को। अपरा विद्या किससे संबंधित है? अपरा विद्या, अपरा विद्या संबंधित है लौकिक विद्याओं के ज्ञान से, यानी कि आपको वर्ल्ड की नॉलेज हो बाय साइंसेस, ये इसे हम कहते हैं अपरा विद्या। अपरा विद्या किससे जुड़ा हुआ है? लौकिक विद्याओं के ज्ञान से। Okay, now let's come to the question number 57। Question number 57 के अंदर मैं थोड़ा आपको एक्स्ट्रा नॉलेज देना चाहूंगी। इसमें आपसे पूछा गया है 10 शिक्षा पदानी किस काल की शिक्षा से संबंधित है। तो स्टूडेंट्स जो आपकी 10 शिक्षा पदानी है ना, यानी कि ये संबंधित है आपकी बौद्ध काल से। ओके, बौद्धकालीन शिक्षा। अब ये है क्या, इसके अंदर क्या होता है कि आपको ना, अगर आप 10 शिक्षा पदानी के अंडर जाते हो तो आपको ऐसे फूड अवॉइड करने हैं, और टाइम से फूड नहीं खाना, झूठा झूठ नहीं बोलना आपको, और जो भी आपको नहीं दिया जा रहा वो आपको नहीं लेना, मतलब चोरी चकारी नहीं करनी है। तो यही आपकी 10 शिक्षा पदानी होती है जो कि रिलेटेड है बौद्धकालीन शिक्षा से। अब हम करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 में आपसे पूछा है प्राच्य पाश्चात्य शिक्षा विवाद का प्रारंभ कहाँ से हुआ? तो प्राच्य पाश्चात्य शिक्षा विवाद का जो प्रारंभ है वो हुआ था आपका किससे, आ, कौन से आज्ञा पत्र से? ऑप्शन नंबर ए 1813 के आज्ञा पत्र से। स्टूडेंट अब आपको ये समझ में आ रहा है कि प्राच्य पाश्चात्य शिक्षा विवाद है क्या? तो ये जो विवाद है, ये विवाद ये था कि जो आपके यहाँ पर अंग्रेज जो हमारे यहाँ पर आए थे ना, ईस्ट इंडिया कंपनी, उनके साथ विवाद था कि वो मतलब इंडियन एजुकेशन प्रमोट करेंगे या फिर वेस्टर्न एजुकेशन पढ़ाएंगे हमें। तो वही इसका विवाद शुरू हुआ था आपके 1813 के आज्ञा पत्र से। उसमें कुछ ऐसा लिखा था कि अंग्रेज़ी को बना दिया जाएगा, अंग्रेज़ी पढ़नी पड़ेगी, उसको कंपलसरी कर दिया गया था। तो यहाँ पर एक विवाद शुरू हो गया था। इसको इंग्लिश में कहते हैं ओरिएंटलिस्ट ऑडिजेंस, जो भी है ये वर्ड आई डोंट नो, ये कंट्रोवर्सी बिगिन हुई थी। ओके, अब चलते हैं अगले पे, question number 59। Question number 59 क्या है? किस शिक्षा व्यवस्था में सिद्धरस्तु नामक पुस्तक का अध्ययन होता है? सिद्धरस्तु नामक पुस्तक का अध्ययन किस शिक्षा व्यवस्था में होता है? तो ये जो शिक्षा व्यवस्था है ये आपका बौद्धकालीन है, ठीक है। सिद्धस्तु नाम की जो बुक है वो आपके बुद्धिस्ट पीरियड तेलंगाना वगैरह, तेलुगु की, तेलुगु की भाषा है इस बुक की, ठीक है। कौन सी भाषा है? तेलुगु भाषा है। ये है आपका क्या, सिद्ध सॉरी सिद्धरास्तु नाम की किताब, बौद्धकालीन। तो हम देख रहे हैं कि ना बौद्धकालीन शिक्षा से रिलेटेड ना कई सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं, तो आप ना बौद्धकालीन शिक्षा को बहुत अच्छे से पढ़ लेना। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 60 की ओर। क्वेश्चन नंबर 64 में आपसे पूछा गया यह कथन किसका है? तो स्टूडेंट्स इसका जो राइट आंसर है वो है आपका option number D, S N Mukherjee, ठीक है। तो ये हो गए हमारे क्वेश्चन नंबर 30 से लेकर 60 तक इस वीडियो में। आगे क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आगे के वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ओके।